Good day to all of you. अभी तक आपने व्यू मेनू के सभी ऑप्शन के बारे में सीख लिया है। अब आप आगे के मेनू के एडवांस ऑप्शन के बारे में सीखेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ अभी तक की सभी क्लास में आपने बहुत कुछ सीख लिया है, जिसका उपयोग आप भविष्य में भी करेंगे। आइए आज की क्लास को शुरू करने से पहले पिछली क्लास का रिवीजन कर लेते हैं। क्या आप बता सकते हैं ऐसे कौन से कैरेक्टर होते हैं जिन्हें आप बैक स्पेस और डिलीट की मदद से नहीं हटा सकते हैं? इन्हें आप नॉन प्रिंटिंग कैरेक्टर कहते हैं। यह ऐसे कैरेक्टर हैं जिनका उपयोग करते समय ये आपके डॉक्यूमेंट में सभी दिखाई देते हैं, लेकिन प्रिंट करते समय ये प्रिंट नहीं होते हैं। क्या आप बता सकते हैं फील्ड नेम में शेडिंग हटाने के लिए क्या करेंगे? फील्ड नेम की मदद से आप जो टाइम, डेट, अथर इत्यादि को अपने पेज पर इंसर्ट करते हैं तो इन पर आई हुई शेडिंग को हटाने के लिए आप फील्ड शेडिंग का उपयोग करेंगे। क्या आप बता सकते हैं फील्ड शेडिंग का विकल्प किस मेनू में आता है? फील्ड शेडिंग का विकल्प व्यू मेनू में आता है। क्या आप सभी जानते हैं कि चेंज से क्या होता है? चेंज की मदद से आप अपने डॉक्यूमेंट में किए गए बदलाव को देख सकते हैं। उसमें अगर कोई यूजर कुछ भी चेंज करता है तो आप उसे देख सकते हैं। वह एक अलग फॉर्मेटिंग में दिखाई देता है। अब आप सब अपने कंप्यूटर को ऑन करें और राइटर की फाइल को ओपन करें। आइए आज की क्लास को शुरू करते हैं। आइए जानते हैं आज की क्लास में आप क्या सीखेंगे। आज की क्लास में आप इंसर्ट और फॉर्मेटिंग मेनू के ऑप्शन के बारे में सीखेंगे, जो कि कुछ इस प्रकार से हैं। Formatting mark, section, footnote और endnote, caption, text frame, horizontal rulers, files, movie and sound, auto correct, alignment, arrange, flip और ग्रुप के बारे में सीखेंगे। अब आप सामने दिए गए पैराग्राफ को टाइप करें। क्या आपने पैराग्राफ को टाइप कर लिया है? आइए अब इंसर्ट मेनू के सेक्शन ऑप्शन के बारे में सीखते हैं। सेक्शन विकल्प की मदद से आप अपने पैराग्राफ या लाइन को सेक्शन मतलब उसे एक टेक्स्ट बॉक्स में डिवाइड कर सकते हैं। बॉक्स में करने के साथ साथ आप लाइन अथवा पैराग्राफ को कॉलम में भी डिवाइड कर सकते हैं और इंडेंट यानी मार्जिन भी दे सकते हैं।
और इसका बैकग्राउंड कलर भी बदल सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं सेक्शन विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि सेक्शन विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी को वीडियो में दिखाया जा रहा है, या आप सभी जानते हैं सेक्शन विकल्प के मदद से अपने पैराग्राफ या लाइन को सेक्शन मतलब कि एक बॉक्स के अंदर डिवाइड कर सकते हैं और उसके ऊपर फॉर्मेटिंग भी कर सकते हैं। इसके लिए आप अपने लाइन को सेलेक्ट कर लें जो आपने टाइप किया है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद अपने पॉइंटर को इंसर्ट मेनू बार पे लेकर आएँ, यहाँ पे क्लिक करें टच पैड या माउस के लेफ्ट बटन से। उसके बाद आप सेक्शन विकल्प पे पॉइंटर को ले जाएँ, यहाँ पे क्लिक करें, एक बॉक्स ओपन होगा। अब इस बॉक्स के अंदर अलग-अलग ऑप्शंस आपको दिखाई देंगे, जैसे कि section, column, indent, background, footnote और एंडनोट। सबसे पहला ऑप्शन आपका सेक्शन बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट होता है। इसके अंदर आप कोई भी सेक्शन या नाम उम टाइप कर सकते हैं, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे सी एस टाइप कर दिया। उसके बाद आप इसे कॉलम पे क्लिक कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब यहाँ पे जो भी आपका टेक्स्ट है उसे आप अलग-अलग कॉलम में ले सकते हैं, जैसे two column, three column, one column, इस टाइप के इसके साइज को, कॉलम के टाइप्स को सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी आपको चाहिए। यहाँ से आप उसके विड्थ और स्पेस को बढ़ा सकते हैं कॉलम को, और यहाँ से सेपरेटर लाइन से आप उसके लाइन के विड्थ को बढ़ा सकते हैं और उसके हाइट को भी बढ़ा सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगला ऑप्शन होता है आपका इंडेंट। इंडेंट से आप जैसे कि पहले भी सीख चुके हैं, पेज के या पैराग्राफ के इंडेंट को बढ़ा सकते हैं आगे की तरफ, जैसे कि यहाँ पे बिफोर सेक्शन है, आफ्टर सेक्शन है, तो आप सेक्शन जो भी आप सेलेक्ट करेंगे उसको आगे से बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं, या उसके बाद से भी सेक्शन को कम कर सकते हैं और बढ़ा सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगला ऑप्शन है बैकग्राउंड। जैसे कि आप सभी जानते हैं, बैकग्राउंड से सेक्शन के बैकग्राउंड का कलर चेंज हो जाएगा। इसमें जो भी आपको कलर चाहिए सेलेक्ट कर लें, वह आपके सेक्शन के बैकग्राउंड का कलर हो जाएगा और आपको इंसर्ट पे क्लिक करना होता है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप सेक्शन विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। यहाँ पे देखें बीच में कॉलम आ गया, ये दो पार्ट में डिवाइड हो गया है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
इस तरह से आप सेक्शन विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। अब इंसर्ट मेनू के Footnote और एंडनोट के बारे में सीखते हैं। क्या आप जानते हैं Footnote और एंडनोट का उपयोग क्यों करते हैं? जब आप Footnote को लगाएँगे तो पेज के बटन पर जहाँ पर भी आपने Footnote लगाया होगा उसका एक रेफरेंस बनता है, जिसकी मदद से आप डायरेक्टली उस जगह पर जा सकते हैं। लेकिन एंडनोट में आप इसे हर एक पेज के सबसे लास्ट के पेज में देख सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि Footnote और एंडनोट का उपयोग कैसे करते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि Footnote और एंडनोट का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि Footnote से एक लिंक की तरह काम करता है, जो कि आप पेज के बटन पर जहाँ भी आप Footnote लगाएँगे वहाँ से डायरेक्टली आप उस जगह पे जा सकते हैं। आपको जैसे वीडियो में दिखाया जा रहा है, कर्सर यहाँ पे है, उसके बाद अपने पॉइंटर को इंसर्ट पे लेकर जाएँ, उसके बाद Footnote और एंडनोट विकल्प पे क्लिक करें। अब यहाँ पे देखें, जैसे कि आपको दो ऑप्शन दिए गए हैं, नंबरिंग और एक टाइप। नंबरिंग के अंदर दो ऑप्शन आता है, ऑटोमेटिक जो बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट होता है और टाइप के अंदर Footnote बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट होता है। इसे आप ओके कर देंगे। अब देखें कि जहां आपका कर्सर था वहां पे Footnote लग गया और दूसरा यहाँ पे पेज के एंड में Footnote लग गया। अभी यहाँ पे कुछ भी टाइप करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। टाइप करने के बाद जहाँ पे आपका कर्सर ब्लिंक कर रहा था पहले वहाँ पे आया और फिर सबसे एंड में, पेज के एंड में आ गया। हमने यहाँ पे कुछ लिंक दिया, क्रिएट किया रेफरेंस का। अब यहाँ पे हम ब्रैकेट ओपन और ब्रैकेट क्लोज दिए और फिर यहाँ पे बीच में कर्सर को लाएँ, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। और उसके बाद दोबारा से इंसर्ट पे गए, उसके बाद Footnote और एंडनोट विकल्प पे क्लिक किया हमने और यहाँ से नंबरिंग में हम कैरेक्टर को सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद यहाँ पे हम कोई भी कैरेक्टर, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया दिखाया जा रहा है, या कोई भी सिंबल टाइप करेंगे जैसे कि आपको दिखाया जा रहा है वीडियो में। उसके बाद टाइप के अंदर एंडनोट को सेलेक्ट करेंगे।
सेलेक्ट करने के बाद आप उसे ओके कर देंगे। अब देखिए जहाँ पे आपका कर्सर था वहाँ पे सिंबल आ गया और अगले पेज के फर्स्ट में यह सिंबल आ गया। अब यहाँ पे आप कुछ भी चाहें जो आप टाइप करना चाहते हो, जैसे हमने फुटनोट में आप वर्ड वाइड वेब टाइप किया, अब यहाँ पे hyper text markup language type कर रहे हैं। अब इसे स्क्रॉल करके ऊपर लेकर आए। अब यहाँ पे देखें लिंक बन के आ रहा है। यहाँ पे एंड नोट का जो भी आपने टाइप किया है उसका और फुट नोट में जो टाइप किया है आपका वह लिंक यहाँ पे आ जा रहा है। आप यहाँ पे अगर सेलेक्ट करेंगे तो डायरेक्टली आप वहाँ पे चले जाएँगे जो आपका फुट नोट का होगा लिंक। और यहाँ पे अगर क्लिक करेंगे, जैसे ही हम यहाँ पे पॉइंटर लेके आ रहे हैं, हैंड का साइन बन रहा है, वहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट उस लिंक पर चले जाएँगे जहाँ पे आपने वह लिंक दिया होगा। तो इस तरह से आप फुटनोट और एंडनोट का उपयोग करेंगे। यह एक प्रकार के हाइपरलिंक की तरह ही है। जैसे कि आप सभी जानते हैं, हम अपने डॉक्यूमेंट के अंदर इसे फुटनोट और एंडनोट लगा सक लगा सकते हैं। आइए अब कैप्शन ऑप्शन के बारे में सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं कैप्शन विकल्प से क्या होता है? कैप्शन ऑप्शन का उपयोग आप सिर्फ इमेज या ग्राफिक, ड्राइंग इत्यादि पर लगा सकते हैं। कैप्शन विकल्प की मदद से आप चित्र के बारे में अपने अकॉर्डिंग कुछ टेक्स्ट और उसे समराइज कर सकते हैं, जो कि एक ही बॉक्स में आएगा। आइए अब वीडियो की मदद से सीखते हैं कैप्शन विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि कैप्शन विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी को वीडियो में दिखाया जा रहा है, अपने पॉइंटर को मेनू बार के इंसर्ट विकल्प पर लेकर आएँ, फिर उसके बाद कैप्शन विकल्प को ढूंढें। यहाँ पे देखिए यह हाईलाइट नहीं है। हाईलाइट करने के लिए आपको गैलरी से कुछ पिक्चर्स या ऑब्जेक्ट्स को इंसर्ट करना होगा। यहाँ से जो भी आपको पसंद आए, एरो, बैकग्राउंड, बुलेट्स, कंप्यूटर्स, जो भी इस आपको ऑब्जेक्ट पसंद आए उसे सेलेक्ट करें।
यहाँ से स्क्रॉल करके इसे नीचे की तरफ़ भी ला के देख सकते हैं और भी। उसके बाद उसे सेलेक्ट करें, राइट बटन को प्रेस करें, फिर इंसर्ट पे जाएँ, कॉपी करें। अब वह चित्र आपके डॉक्यूमेंट पर जहाँ आपका कर्सर होगा वहाँ पे इंसर्ट हो जाएगा। अब देखिए कि अब इस चित्र पे आप कैप्शन लगा सकते हैं। अब इंसर्ट पे जाएँ, कैप्शन को सेलेक्ट करें, उसके बाद कैप्शन के अंदर उसके नाम को टाइप करें, जो भी आप नाम टाइप करना चाहते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, जो भी आप टाइप करना चाहते हैं, जैसे computer is an electronic machine which makes our work easier. Type करने के बाद अगर कोई वर्ड आपसे मिस्टेक होता है तो उसे बैक स्पेस या डिलीट की के द्वारा उसे ठीक कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आपको प्रॉपर्टीज़ के अंदर कैटेगरी पे क्लिक करना है और वहाँ से ड्राइंग सेलेक्ट करना है। फिर उसके बाद नंबरिंग भी आप ले सकते हैं, जो भी आपको नंबरिंग यहाँ से पसंद हो या अच्छा लगे। यहाँ से आप स्क्रॉल भी कर सकते हैं। नंबरिंग सेलेक्ट करने के बाद जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, सेपरेटर विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। यहाँ से आप स्पेस को दे सकते हैं या कोई भी सिंबल, जैसे कि मान लीजिए हाइफन या और भी जो लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं, और फिर आपको ओके करना होता है। इस तरह से आप उस चित्र के नीचे जो भी नोट्स आप देना चाहते हैं दे सकते हैं कैप्शन के द्वारा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ से आप ऑब्जेक्ट को हाइड कर सकते हैं। अगर आप हाइड करना चाहते हैं आप सभी हाइड कर लें। इस तरह से आप कैप्शन विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब बुकमार्क ऑप्शन के बारे में सीखते हैं। क्या आप जानते हैं बुकमार्क ऑप्शन का उपयोग क्यों करते हैं? बुकमार्क ऑप्शन बहुत महत्वपूर्ण होता है जब आप रीडिंग करते हैं, क्योंकि बुकमार्क की मदद से आप जहां पर अपने रीडिंग करना ख़त्म किया है वहां पर बुकमार्क लगा सकते हैं। आइए अब सीखते हैं बुकमार्क का उपयोग कैसे करते हैं। आइए अब क्रॉस रेफरेंस के बारे में सीखते हैं। क्या आप जानते हैं क्रॉस रेफरेंस का उपयोग क्यों करते हैं?
क्रॉस रेफरेंस की मदद से आप एक बड़े डॉक्यूमेंट में जिसमें बहुत से पैराग्राफ हैं और आप उसे बार-बार स्क्रॉल करना पड़ता है, तब इसका उपयोग करेंगे, क्योंकि cross reference bookmark, endnote, footnote और हेडर फुटर और हेडर सेक्शन पर भी काम करता है। आइए अब वीडियो की मदद से इसका उपयोग करना सीखें। बुकमार्क और क्रॉस रेफरेंस विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आपका ये डॉक्यूमेंट है जिसके अंदर आपने बहुत सी चीज़ों को टाइप किया है, क्योंकि जैसे आप जानते हैं बुकमार्क का उपयोग जब आप रीडिंग करते हैं और जहाँ तक रीडिंग किया है वहाँ पे आप कोई मार्क लगा सकते हैं, जिससे आपको पता चल जाए कि आप यहाँ पे रीडिंग कर रहे हैं। अब इसे, इसका उपयोग करने के लिए आपको अपने पॉइंटर को मेनू बार के इंसर्ट ऑप्शन पे लेकर जाना होगा और बुकमार्क पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे आप बुकमार्क्स के अंदर इस टाइप से कुछ भी टाइप कर सकते हैं, जैसे हमने लिंक टाइप किया और ओके पर क्लिक कर दिया। अब फिर स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे, जो भी आपका टेक्स्ट होगा उसे सेलेक्ट कर लें। उसके बाद इंसर्ट पे जाएंगे, क्लिक करेंगे यहाँ पे, फिर आपको बुकमार्क पे जाके क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद लिंक को टाइप करें और फिर ओके कर दें। अब इसे स्क्रॉल करके नीचे लेकर आए, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब आप देखें वीडियो में ये दिखाया जा रहा है कि आप पेज नंबर टू पे हैं। अब वहाँ के पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लिया हमने, यहाँ पे रीडिंग किया, यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया हमने। उसके बाद इंसर्ट पे गए, फिर आप बुकमार्क पे गए, क्लिक किया यहाँ पे आपने, फिर हमने बुकमार्क का नाम दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, ओके कर दिया। उसके बाद हमने फिर से ऐसे सेलेक्ट किया, नीचे स्क्रॉल करके पेज को इंसर्ट पे गए, क्लिक किया, यहाँ पे बुकमार्क को सेलेक्ट किया, फिर से यहाँ पे बुकमार्क को टाइप किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, और फिर ओके कर देंगे।
अब हम यहाँ पे अपने फ़र्स्ट पेज पे पॉइंटर को लेकर आएँगे। टच पैड या माउस के लेफ़्ट बटन को क्लिक कर देंगे फ़र्स्ट पेज पे, जिससे कि कर्सर ब्लिंक करने लगेगा। उसके बाद इंसर्ट पे अपने पॉइंटर को लेकर आएँगे, क्लिक करेंगे यहाँ पे, फिर आप क्रॉस रेफरेंस पर जाएँगे, क्लिक कर देंगे। यहाँ पे देखिए बहुत से ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसे document, cross reference cross reference, function etcetera. यहाँ पे क्रॉस रेफरेंस को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद बुक मार्क टाइप के अंदर से सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे शो करेगा आपका जो भी टेक्स्ट, आपने जो भी बुक मार्क दिया होगा, लिंक दिया होगा। जैसे मान लीजिए हमें लिंक वन सेलेक्ट किया, हमने उसको इंसर्ट किया, अब वह यहाँ पे लिंक आ जाएगा कि यह पेज नंबर दो पे है। फिर से आप इंसर्ट पे जाएँगे, क्रॉस रेफरेंस पर क्लिक करेंगे, अगले लिंक को सेलेक्ट करेंगे बुकमार्क के अंदर से और फिर इंसर्ट कर देंगे। वह आपका शो कर देगा यहाँ पे कि अगला आपका तीसरे पेज पे है। फिर से एंटर बटन का उपयोग करेंगे, उसके बाद इंसर्ट पे जाएँगे, क्लिक करेंगे, क्रॉस क्रॉस रेफरेंस को सेलेक्ट करेंगे और जो तीसरे वाला लिंक है उसको सेलेक्ट कर लेंगे। और फिर क्लोज कर देंगे। इस तरह से यह तीनों लिंक को हम अपने फ़र्स्ट पेज पे ला सकते हैं। अब जिस पर भी आप क्लिक करेंगे, जैसे मान लीजिए आपने पेज नंबर टू पे क्लिक किया, तो डायरेक्ट आप पेज नंबर टू के लिंक पे चले जाएँगे। अगर आप यहाँ पे लिंक थर्ड पे क्लिक किया या लिंक टू पे क्लिक किया तो आप वहाँ पे डायरेक्टली पेज नंबर थर्ड पे चले जाएँगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आपने फोर्थ पे क्लिक किया तो आप डायरेक्ट फोर्थ पेज पे चले जाएँगे, जो भी आपने लिंक अटैच किया है या लिंक दिया है।
अगर आप इन नंबरों के जगहों पर नाम लेकर आना चाहते हैं तो आप व्यू में जाकर फील्ड नेम को सेलेक्ट कर सकते हैं। इस तरह से आप बुकमार्क और क्रॉस रेफरेंस का उपयोग कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगला ऑप्शन टेक्स्ट फ्रेम का है। क्या आप बता सकते हैं टेक्स्ट फ्रेम का उपयोग क्यों करते हैं? टेक्स्ट फ्रेम टेक्स्ट बॉक्स की तरह काम करता है और यह एक बॉक्स में आता है जिसमें आप टाइप कर सकते हैं। बॉक्स के लिए बॉक्स के लाइन को चेंज कर सकते हैं और भी बहुत से कार्य टेक्स्ट फ्रेम पर कर सकते हैं। आइए अब ज़्यादा जानकारी के लिए वीडियो की मदद से टेक्स्ट फ्रेम के बारे में सीखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि टेक्स्ट फ्रेम विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, टेक्स्ट फ्रेम एक टेक्स्ट बॉक्स की तरह काम करता है जिसके अंदर आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं या चेंजेस कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने पॉइंटर को इंसर्ट मेनू बार पे लेके आना होगा और उसके बाद इस बॉक्स के अंदर आपको फ्रेम लिखे हुए विकल्प पे क्लिक करना होगा। जैसे क्लिक करेंगे एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर सबसे पहला ऑप्शन टाइप का होगा जो बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट आता है। इसके अंदर साइज, उसके विड्थ को बढ़ा सकते हैं, हाइट को बढ़ा सकते हैं, पोजीशन को ठीक कर सकते हैं। फिर आता है ऑप्शन, आप उसके नाम को दे सकते हैं, फ्रेम को, फ्रेम के नाम को। उसके बाद उसको अगर आप प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, कंटेंट्स, पोजीशन, इन सबको सेलेक्ट कर लें। अगर आप रैप विकल्प का उपयोग करना चाहते हैं उसका भी उपयोग कर सकते हैं, जो कि अलग-अलग प्रकार से होते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इनमें से जो भी आपको सेलेक्ट करना हो उसे सेलेक्ट कर लें। उसके बाद स्पेसिंग भी दे सकते हैं आप, हाइपरलिंक भी दे सकते हैं यहाँ से। जैसे कि आपको पता है कि हाइपरलिंक का उपयोग कैसे करते हैं, यहाँ पे ब्राउज पे क्लिक करेंगे। उसके बाद अपने कंप्यूटर के अंदर किसी भी लोकेशन से किसी भी फाइल को सेलेक्ट कर लेंगे। हमने मान लीजिए डेस्कटॉप से किसी फाइल को सेलेक्ट कर लिया और उसके बाद ओपन पर क्लिक कर दिया हमने। और फिर बॉर्डर लगाना हो तो बॉर्डर भी लगा सकते हैं आप। जैसे कि आपको बॉर्डर के बारे में पहले ही बता दिया गया है। उसके स्टाइल को भी चेंज कर सकते हैं, बॉर्डर के कलर को भी चेंज कर सकते हैं।
आप उसके स्पेसिंग को भी बढ़ा सकते हैं, बैकग्राउंड को भी चेंज कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। ये सब करने के बाद आप ओके कर दें। अब देखिए जहाँ आपका कर्सर होगा वहाँ पे एक फ्रेम आ जाएगा। जो भी आपने चेंजेस किए होंगे वो सारे उसके अंदर आ जाएँगे। जैसे कि आपने हाइपर लिंक किया था, यहाँ पे जैसे बीच में पॉइंटर रखेंगे, जो आपने हाइपर लिंक किया है उसका लिंक बन के आ जाएगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक बॉक्स पॉपअप आएगा जिसमें कि ये आपको शो करता है कि सिर्फ आप इसे रीड कर सकते हैं। यहाँ से आप उस फाइल को डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं हाइपर लिंक के द्वारा। इसके लिए आपको कंट्रोल बटन को दबा के रखना होता है और टच पैड या माउस के लेफ्ट बटन को क्लिक करना होता है, जिससे कि आपका फाइल ओपन हो जाएगा। दोबारा से आप इंसर्ट पे जाएं, फ्रेम पे क्लिक करें, उसके बाद ऑप्शन को सेलेक्ट करें, यहाँ से कंटेंट्स को अनसेलेक्ट करें इसके ऑप्शन को, और फिर ओके पर क्लिक कर दें। और फिर उसके बाद आप इसके अंदर टाइप कर सकते हैं, क्योंकि पहले हमने टाइप, जैसे कि आपने वीडियो में देखा होगा कि पहले हम टाइप नहीं कर पा रहे थे क्योंकि हमने वहां से प्रोटेक्ट के ऑप्शन को सेलेक्ट कर रखा था। जैसे हमने प्रोटेक्ट के ऑप्शन को अनसेलेक्ट किया, अब हम उसके अंदर टाइप कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब आप अपने जो टेक्स्ट टाइप किया है उसको सेलेक्ट कर लें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप फ्रेम पे जाएं, इंसर्ट मेनू बार के ऑप्शन से, फिर आप रैप लिखे हुए ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। इसमें से जो भी आपको ऑप्शन चाहिए उसे सेलेक्ट कर लें। उसके बाद बॉर्डर लगाना चाहते हैं बॉर्डर लगा लें। उसके कॉलम को सेट करना चाहते हैं कॉलम सेलेक्ट कर लें यहाँ से, और फिर ओके कर दें। अब देखिए इसे कॉलम में भी आप डिवाइड कर सकते हैं। तो जो भी आपने टेक्स्ट सेलेक्ट किया था वह टेक्स्ट एक कॉलम के अंदर आ गया।
तो इस तरह से आप टेक्स्ट फ्रेम विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब इनवोलप ऑप्शन के बारे में सीखेंगे। इनवोलप ऑप्शन की मदद से आप एक इनवोलप बना सकते हैं, जिसमें आप सेंडर और रिसीवर का एड्रेस सेट कर सकते हैं और उसे फिर प्रिंट कर सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि इनवोलप कैसे बनाते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि इनवोलप विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, इनवोलप ऑप्शन की मदद से आप एक इनवोलप को बना सकते हैं, जिसके अंदर आप सेंडर और रिसीवर के एड्रेस को टाइप कर सकते हैं या दे सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को इंसर्ट मेनू बार पे लेकर जाएँ। उसके बाद इनवोलप लिखे हुए विकल्प पे क्लिक करें। एक बॉक्स ओपन होगा जिसके अंदर आपको इनवलप के कुछ ऑप्शन होंगे। इनवलप सबसे फ़र्स्ट विकल्प बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट होता है। इसके अंदर आप एड्रेस को टाइप कर सकते हैं। यहाँ पे आप उस एड्रेस को टाइप करेंगे जिसको रिसीव करना है। जैसे कि आप सभी जानते हैं, इनवलप नाम से ही इसके बारे में पता चल रहा है कि इनवलप क्या होता है। यहाँ पे सेंडर का डेटा आएगा या नाम आएगा। एड्रेस टाइप करने के बाद यहाँ पे जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप सभी एड्रेस को टाइप कर सकते हैं यहाँ पे। टाइप करने के बाद इसके अंदर आप पूरा एड्रेस भी दे सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप पूरा एड्रेस टाइप कर रहे हैं या नहीं। उसके बाद आप इस वाले बॉक्स के अंदर के अंदर भी टाइप कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखें, उसके बाद जैसे कि आप सभी जानते हैं, इनवलप ऑप्शन की मदद से आप एक इनवलप को बना सकते हैं, जिसके अंदर आप सेंडर और रिसीवर के एड्रेस को टाइप कर सकते हैं। यहाँ पे सेंडर का डेटा आएगा या नाम आएगा।
उसके बाद इंसर्ट पे क्लिक कर देंगे। तो इस तरह से आपका इन्वॉल्व बन जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यह इन्वॉल्व का टाइप है। ऊपर जैसे कि आप जानते हैं कि रिसीवर का एड्रेस होता है और नीचे सेंडर का एड्रेस आता है। तो इस तरह से आप इन्वॉल्व को या इन्वॉल्व विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। अगला ऑप्शन Horizontal ruler का है। क्या आप बता सकते हैं Horizontal ruler का उपयोग क्यों करते हैं? Horizontal ruler से आप पेज पर अलग अलग स्टाइल में एक प्रकार की लाइन इंसर्ट कर सकते हैं। आप चाहें तो उस लाइन को टेक्स्ट के नीचे हेडिंग के रूप में भी उपयोग कर सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि Horizontal ruler का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि Horizontal ruler विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, Horizontal ruler से आप पेज पर अलग अलग स्टाइल में एक प्रकार की लाइन इंसर्ट कर सकते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, उसके बाद इंसर्ट ऑप्शन पे क्लिक करें। फिर उसके बाद अपने पॉइंटर को Horizontal ruler विकल्प पे लेकर आएँ और क्लिक कर दें। अब यहाँ पे देखिए एक बॉक्स ओपन हो जाएगा। अब इस बॉक्स के अंदर यहाँ पे देखें अलग अलग प्रकार की अलग अलग प्रकार की लाइंस हैं। इनमें से आपको जो भी अच्छा लगे आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं और फिर लेफ्ट बटन क्लिक करके सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आपको अगले पेज पे इंसर्ट करना है तो फिर आप अपने कर्सर को अगले पेज पर लेकर जाएँ। और फिर इंसर्ट पे जाके Horizontal ruler विकल्प पर क्लिक करें और फिर अगले लाइन के स्टाइल को सेलेक्ट करें, जिससे कि अगले पेज पे जहां आपका कर्सर होगा वहां पे इंसर्ट हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। एक और लाइन इंसर्ट करना है, आप दोबारा से वहां पे जाएं।
यहाँ से एक अलग प्रकार की लाइन के स्टाइल को सेलेक्ट करें। अब देखिए कि आपका जहाँ कर्सर था वहाँ पे एक और Horizontal ruler इंसर्ट हो गया। इस प्रकार से आप Horizontal ruler विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। अगला ऑप्शन मूवी एंड साउंड का है। मूवी एंड साउंड से आप राइटर के पेज पर मूवी अथवा वीडियो और साउंड या चित्र को इंसर्ट कर इसका उपयोग कर सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं मूवी और साउंड का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि मूवी और साउंड विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, मूवी और साउंड से आप अपने राइटर के पेज पे साउंड या चित्र को इंसर्ट कर सकते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को मेनू बार के इंसर्ट विकल्प पे लेकर आएँ और यहाँ पे मूवी एंड साउंड विकल्प को ढूंढें। वहाँ पे जाके क्लिक करें, अब एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर आप अपने कंप्यूटर की लोकेशन को ढूंढ सकते हैं, यहाँ से भी और यहाँ से भी। ये आपको पता होगा कि आपके कंप्यूटर के अंदर मूवी या जो ऑडियो साउंड है वो कहाँ पे है। मान लीजिए हमारा वीडियो के अंदर है तो हम वीडियो के फाइल को सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे, उसके बाद उस वीडियो के फोल्डर को सेलेक्ट करेंगे, फिर फाइल को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद ओपन पर क्लिक कर देंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। वह आपके कर्सर के करंट पोजीशन पे इंसर्ट हो जाएगा या राइटर के पेज पर जहां आपका कर्सर ब्लिंक कर रहा होगा वहां पे इंसर्ट हो जाएगा, जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आपको इसे प्ले करना है तो आप यहाँ से प्ले कर सकते हैं। प्ले करने से आपका जो वीडियो होगा या ऑडियो होगा वह चलने लगेगा। इस तरह से आप मूवी और साउंड विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। अगला ऑप्शन फाइल का है। क्या आप बता सकते हैं फाइल से क्या होता है? फाइल ऑप्शन की मदद से आप पेज पर किसी दूसरी फाइल को इंसर्ट कर सकते हैं। किसी दूसरी फाइल का कंटेंट या टेक्स्ट अपने पेज पर ला सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि फाइल विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सब भी जानते हैं, फाइल ऑप्शन की मदद से आप पेज पर किसी दूसरे फाइल को इंसर्ट कर सकते हैं।
आइए अब देखते हैं कैसे इंसर्ट करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को, मान लीजिए आपका कर्सर यहाँ पे है, ब्लिंक कर रहा है या साइड में यहाँ पे क्लिक कर दें। उसके बाद आप इंसर्ट मेनू बार के ऑप्शन पे जाएँ और वहाँ से फ़ाइल लिखे हुए विकल्प को ढूंढें और क्लिक कर दें। उसके बाद अपने डॉक्यूमेंट को सर्च करें कि आपका डॉक्यूमेंट कहाँ पे है, ये आपको पता होगा। मान लीजिए हमारा डॉक्यूमेंट डेस्कटॉप के ऊपर है तो डेस्कटॉप को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद उस डॉक्यूमेंट को सर्च करेंगे या उस फ़ाइल को सर्च करेंगे जिससे फ़ाइल को हमें ओपन करना है। मान लीजिए हमें यहाँ से ओपन करना है, हमने इस फ़ाइल को सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद ओपन पर क्लिक कर देंगे। तो अब उस फ़ाइल का जो डेटा होगा उसके अंदर वह आपके करंट कर्सर के पोजीशन पे ओपन हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तरह से आप फ़ाइल विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब फॉर्मेट मेनू के ऑप्शन को सीखना शुरू करते हैं। अगला ऑप्शन ऑटो करेक्ट का है। क्या आप जानते हैं ऑटो करेक्ट से क्या होता है? ऑटो करेक्ट की मदद से आप गलत टाइप हुए वर्ड को यह सही कर देता है, क्योंकि ऑटो करेक्ट ऑप्शन में बहुत से वर्ड पहले से असाइन होते हैं। आइए अब ज़्यादा जानकारी के लिए वीडियो की मदद से ऑटो करेक्ट ऑप्शन के बारे में सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि ऑटो करेक्ट विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, ऑटो करेक्ट की मदद से आप गलत टाइप हुए वर्ड को सही कर सकते हैं, क्योंकि इसमें हम पहले से कुछ वर्ड को असाइन कर सकते हैं। आइए अब सीखते हैं कि आइए अब सीखते हैं कि ऑटो करेक्ट कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, मेनू बार के फॉर्मेट विकल्प पर क्लिक करें, उसके बाद ऑटो करेक्ट विकल्प पे जाएँ और यहाँ पे आप वाइल टाइपिंग ऑप्शन को सेलेक्ट करें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप फिर से फॉर्मेट पे जाएँ, ऑटो करेक्ट सेलेक्ट करें और उसके बाद अप्लाई को सेलेक्ट करें। फिर से आप फॉर्मेट पे जाएं, ऑटो करेक्ट पे जाएं, ऑटो करेक्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब यहाँ पे देखें बहुत से प्रकार के कुछ वर्ड्स दिए गए हैं। अबाउट के लिए ये वाला वर्ड जैसे दिया गया है। अब इसको देखने के बाद हम अबाउट को गलत टाइप करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे अबाउट सही टाइप किया। उसके बाद फॉर्मेट पे जाएँगे, ऑटो करेक्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे, सबसे नीचे वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करके क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से किसी एक वर्ड को सेलेक्ट करेंगे, जैसे ए सी एन लिखा हुआ है, उसके सामने कैन लिखा हुआ है। अब हम ए सी एन टाइप करेंगे और फिर जैसे ही हम स्पेस बार बटन को प्रेस करेंगे तो ए सी एन की जगह पे कैन आ जाएगा, क्योंकि हमने पहले से डिफाइन कर रखा है कि जब ए सी एन टाइप हो तो कैन आ जाए। फिर दोबारा से हम फॉर्मेट पे जाएँगे, ऑटो करेक्ट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद ऑटो करेक्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। अब इस बॉक्स के अंदर फिर से हम किसी और वर्ड को सेलेक्ट करेंगे या देखेंगे उसको। अब देखिए यहाँ पे जैसे कि एक्रोस लिखा हुआ है, A double C R O double S. अब हम इसको टाइप करेंगे यहाँ पे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जैसे हम स्पेस बार क्लिक करेंगे, यहाँ पे असाइन हो रहा है कि यह गलत वर्ड है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। दोबारा से फॉर्मेट पे जाएँगे, ऑटो करेक्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से ऑटो करेक्ट ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। अब हम कुछ अलग से वर्ड को देंगे। रिप्लेस पे, रिप्लेस पे कुछ हम वर्ड को टाइप करेंगे। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पे सी एस लिखा और यहाँ पे हम पूरा नाम देंगे Computer Shiksha. जब भी हम इस डॉक्यूमेंट के अंदर सी एस टाइप करेंगे और स्पेस बार उपयोग करेंगे तो ऑटोमेटिक वो सी एस आ जाएगा। इसके बाद न्यू करना होता है। अब देखिए यहाँ पे, और उसके बाद ओके। फिर अब आप सभी राइटर के पेज पर आ जाएं। यहाँ पे हम सी एस को टाइप करेंगे और स्पेस बार दबाएंगे या वहीं पे लेफ्ट बटन को दबाएंगे तो ऑटोमेटिक वो Computer Shiksha लिख के आ जाएगा, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप ऑटो करेक्ट ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं।
अगला ऑप्शन अरेंज का है। क्या आप बता सकते हैं कि अरेंज विकल्प का उपयोग क्यों करते हैं? अरेंज की मदद से आप चित्र को अरेंज कर सकते हैं। आप चाहें तो चित्र को टेक्स्ट के पीछे या बैकग्राउंड में ला सकते हैं या टेक्स्ट के फ्रंट में ला सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं अरेंज का उपयोग कैसे करते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि अरेंज विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, अरेंज विकल्प से आप अपने चित्र को अरेंज कर सकते हैं। कि अब चित्र को कैसे अरेंज करेंगे। सबसे पहले आप सभी ड्राइंग टूल बार से किसी एक चित्र को इंसर्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने मान लीजिए जो लाइन या पैराग्राफ टाइप किया था उसके ऊपर हमने इसे ऐसे ड्रैग कर दिया। उसके बाद अब आप अपने पॉइंटर को की वीडियो में दिखाया जा रहा है, पॉइंटर को फॉर्मेट पे लेकर आए, सेलेक्ट करें, उसके बाद अरेंज विकल्प पे लेकर जाएं। यहाँ से बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ पे। अब आप टू बैकग्राउंड को सेलेक्ट करें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। जैसे आपने टू बैकग्राउंड किया, आपके चित्र के पीछे जो टेक्स्ट था वो शो होने लगा। पहले क्या था, वो शो नहीं होता था। फिर से आप फॉर्मेट पर जाएं, अरेंज विकल्प को सेलेक्ट करें, फिर आप टू फोरग्राउंड को सेलेक्ट करें। अब देखिए जो आपका चित्र के पीछे का वर्ड था वह अब दिखाई नहीं दे रहा है। तो इस तरह से आप अरेंज विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब फ्लिप के बारे में सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं फ्लिप से क्या होता है? फ्लिप की मदद से आप चित्र को रोटेट कर सकते हैं। चित्र को आप हॉरिजॉन्टली या वर्टिकली रोटेट कर सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं फ्लिप का उपयोग कैसे करते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि फ्लिप विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, फ्लिप की मदद से आप चित्र को रोटेट कर सकते हैं। जैसे आपने अभी राइटर के सीट पर चित्र को इंसर्ट किया था, आप इस चित्र को दो तरीके से रोटेट कर सकते हैं, हॉरिजॉन्टली या वर्टिकली। इसके लिए या आप चाहें तो चित्र को इंसर्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर लेकर आएं, गैलरी विकल्प पे सेलेक्ट करें। अब यहाँ से दिए गए ऑप्शनों में से ऑब्जेक्ट में से किसी एक ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करें। जैसे हमने स्कूल एंड यूनिवर्सिटी को सेलेक्ट किया, अब यहाँ से किसी भी एक चित्र को सेलेक्ट किया, इंसर्ट पे गया, कॉपी कर लिया। वह चित्र आपके कर्सर के पोजीशन पे इंसर्ट हो जाएगा। अब आप इस चित्र को बड़ा या छोटा कर सकते हैं यहाँ से, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
उसके बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट विकल्प पे लेकर आए मेनू बार के फॉर्मेट ऑप्शन पर। यहाँ से आप फ्लिप ऑप्शन पे जाएँ और उसके बाद आप फ्लिप वर्टिकली ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। तो देखिए अब आपका यह चित्र उल्टा हो गया। अब इसे ठीक करना है, दोबारा से मेनू बार के फॉर्मेट ऑप्शन पे जाएँ, फ्लिप विकल्प पर सेलेक्ट करें, उसके बाद आप फ्लिप हॉरिजॉन्टल विकल्प को सेलेक्ट कर लें। अब देखिए आपका यह चित्र सीधा हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप अपने चित्र को फ्लिप विकल्प के द्वारा रोटेट कर सकते हैं। अगला ऑप्शन ग्रुप का है। क्या आप बता सकते हैं ग्रुप से क्या होता है? ग्रुप की मदद से आप चित्र को ग्रुपिंग कर सकते हैं, उनको सेलेक्ट करके एक साथ मूव कर सकते हैं, चित्रों का ग्रुप बना सकते हैं। आइए वीडियो के द्वारा सीखते हैं ग्रुप का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि ग्रुप विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, ग्रुप की मदद से आप चित्र को ग्रुपिंग कर सकते हैं, उनको सेलेक्ट करके एक साथ में मूव करा सकते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, ग्रुपिंग कराने के लिए आपको चित्र इंसर्ट करना होगा या इस फाइल अपने पॉइंटर को फाइल मेनू बार पे लेकर आएँ और एक न्यू राइटर के डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे आप किसी भी एक चित्र को ऐसे ड्रैग करें ड्राइंग टूल बार से लेकर, उसके बाद फिर से आप एक और ओवल टूल को सेलेक्ट करें, उसे भी ड्रैग करें यहाँ पे ऐसे। यहाँ से एक और चित्र को लें और उसे भी ड्रैग करें राइटर के सीट पर। इन चित्रों को सेलेक्ट करने के लिए आप सभी शिफ्ट बटन को दबाकर रखें और फिर माउस या टच पैड के लेफ्ट बटन से चित्र पर क्लिक करते रहें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप मेनू बार के फॉर्मेट विकल्प पर जाएं, यहाँ से ग्रुप विकल्प को सेलेक्ट करें, उसके बाद फिर आप ग्रुप पे क्लिक कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब उसके बाद आप इस चित्र को देखें, ड्रैग करके कहीं भी रखें, तीनों चित्र एक साथ ही ड्रैग होगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप इसे अनसेलेक्ट करेंगे या सेलेक्ट करेंगे, या तीनों चित्र एक साथ सेलेक्ट होगा और उसे रोटेट करेंगे, उठा के इधर से उधर रखेंगे तो ये मूव होता रहेगा एक साथ में, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
यहाँ से आप इसके एक साथ में स्टाइल को चेंज कर सकते हैं, इसके विड्थ को बढ़ा सकते हैं, इसके कलर को भी चेंज कर सकते हैं। इन तीनों चित्रों का कलर भी एक साथ ही चेंज होगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप इसके अंदर के कलर को भी चेंज कर सकते हैं यहाँ से, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप मेनू बार के फॉर्मेट विकल्प पे जाएं, ग्रुप को सेलेक्ट करें, यहाँ से अनग्रुप करें। अब देखें आपका चित्र जो है एक एक करके सेलेक्ट होगा। जैसे मान लीजिए हमने पहले चित्र को सेलेक्ट किया तो पहला चित्र ही सेलेक्ट होगा, दूसरे को सेलेक्ट किया दूसरा होगा, तीसरे को सेलेक्ट किया तीसरा होगा। पहले को सेलेक्ट करेंगे तो पहले को ही रोटेट कर सकते हैं, दूसरे को सेलेक्ट करेंगे तो दूसरे को ही रोटेट कर सकते हैं, और तीसरे चित्र को सेलेक्ट करेंगे तो तीसरे को ही रोटेट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप ग्रुप विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। अपने फाइल को क्लोज करें और कंप्यूटर को शट डाउन करें। आज की क्लास में आपने इंसर्ट मेनू और फॉर्मेटिंग मेनू के ऑप्शन के बारे में सीखा, जो कि इस प्रकार से है। Formatting mark, section, footnote और endnote, caption, text frame, horizontal ruler, files, movie and sound, auto correct, arrange, flip और ग्रुप के बारे में सीखा।